नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। पश्चिम बंगाल की Trinamool Congress सरकार के खिलाफ बीजेपी ने आज बड़ा प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन को बीजेपी ने Nabanna Abhiyan नाम दिया था। राज्य भर से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वह दर्शा रही हैं कि जगह-जगह बीजेपी नेताओं ने रैलियां निकाली और गिरफ्तारियां दी। यही नहीं, कई जगहों से बीजेपी कार्यकर्ताओं पर पुलिस लाठीचार्ज की भी खबरें हैं। इसके अलावा Howrah के संतरागाछी इलाके में बीजेपी कार्यकर्ताओं को रोकने और तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का उपयोग किया और आंसू गैस के गोले भी दागे। हम आपको बता दें कि राज्य में Trinamool Congress सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ Nabanna Abhiyan में हिस्सा लेने के लिए राज्य भर से बीजेपी समर्थक मंगलवार सुबह कोलकाता और पड़ोसी Howrah पहुंचना शुरू हो गए थे। पुलिस की निगरानी से बचने के लिए बीजेपी कार्यकर्ता नावों से और लोकल ट्रेनों से भी बड़ी संख्या में कोलकाता पहुंच रहे थे। राज्य भर में बीजेपी सांसदों और विधायकों के नेतृत्व में पार्टी कार्यकर्ताओं ने जिस तरह मार्च निकाला है, उससे पार्टी संगठन में नई जान आती दिख रही है। इसके अलावा बीजेपी कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज और उनकी पिटाई के वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, जिसको देखते हुए बीजेपी नेताओं का कहना है कि पुलिस Trinamool Congress कार्यकर्ताओं की तरह व्यवहार कर रही है। हम आपको बता दें कि बीजेपी ने इस मार्च को सफल बनाने के लिए कोलकाता महानगर और Howrah में राज्य के विभिन्न हिस्सों से अपनी पार्टी के सदस्यों और समर्थकों को लाने के लिए उत्तर बंगाल से तीन और दक्षिण बंगाल से चार ट्रेनें किराए पर ली हैं। पुलिस ने हालांकि बीजेपी के Nabanna Abhiyan के मद्देनजर कोलकाता शहर के कई प्रमुख हिस्सों में यातायात पर प्रतिबंध लगा दिया था, जिससे सुबह-सुबह अपने-अपने काम पर निकले लोगों को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। पुलिस के एक अधिकारी ने कहा कि दूसरे हुगली पुल पर भी अवरोधक लगाए गए हैं, जो महानगर को नबन्ना से जोड़ता है। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दिलीप घोष ने उत्तरी कोलकाता से मार्च का नेतृत्व किया, जबकि विपक्ष के नेता Suvendu Adhikari संतरागाछी क्षेत्र से रैली का हिस्सा बने। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुकांत मजूमदार उत्तरी कोलकाता में मार्च में शामिल हुए, जहां उन्हें हिरासत में लिया गया तो वह वहीं धरने पर बैठ गए। बीजेपी के इस अभियान पर दिलीप घोष ने कहा है, टीएमसी सरकार जन विद्रोह से डरी हुई है, इसलिए हमारे विरोध मार्च को रोकने की कोशिश की है। इस बीच बीजेपी नेता राहुल सिन्हा ने ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली सरकार पर लोकतांत्रिक विरोध को जबरन रोकने की कोशिश करने का आरोप लगाया है। राहुल सिन्हा ने कहा है, हमारे समर्थकों को सोमवार शाम ही अलीपुर द्वार से सियालदह के लिए एक विशेष ट्रेन में चढ़ने से रोका गया और यहां तक कि राज्य पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया। उन्होंने कहा कि आज भी कोलकाता पहुंचने से हमारे कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए हर हथकंडा अपनाया गया। इसके अलावा पुलिस ने पश्चिम बंगाल विधानसभा में विपक्ष के नेता Suvendu Adhikari को राज्य सचिवालय नबन्ना तक मार्च के दौरान संतरागाछी जाने की कोशिश करते समय हिरासत में ले लिया।
बीजेपी नेता और सांसद Locket Chatterjee और पार्टी नेता राहुल सिन्हा को भी हिरासत में लिया गया और उन्हें एक जेल वैन से ले जाया गया। हम आपको बता दें कि बीजेपी की ओर से पिछले कुछ दिनों से राज्य भर में रैलियां निकालकर Nabanna Abhiyan को सफल बनाने की अपील की जा रही थी। इसलिए भीड़ के लिहाज से देखें तो बीजेपी का Nabanna Abhiyan सफल कहा जा सकता है। उधर Trinamool Congress के प्रवक्ता जॉय प्रकाश मजूमदार ने इस मुद्दे पर कहा है कि बीजेपी अपनी संकीर्ण पक्षपातपूर्ण राजनीति के लिए कोलकाता में अशांति पैदा करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा, हम सभी से उनके जाल में नहीं फंसने का आग्रह करते हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।